दोस्तों game of bitcoin चैनल पे एक और Passive Earning से रिलेटेड वीडियो, और ये भी है binance smart chain का प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट का नाम है venus और one of the most popular projects है ये binance smart chain के ऊपर। अगर आप venus यूज़ करते हैं तो आप अपनी क्रिप्टो से एक रेगुलर पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। Passive Earning की बात करते हुए दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल पे जो प्लेलिस्ट है Passive Earning की उसको देखना मत भूलिए, क्योंकि यहाँ पे पिछले कुछ हफ्तों से जो मैंने प्रोजेक्ट रिव्यू किए हैं एक के बाद एक सबने बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए हैं और जिन लोगों ने इनको फॉलो किया है, टाइम पे जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, वो अब अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं। और यहीं पे अगर आप एक भी मेरा वीडियो मिस नहीं करना चाहते फ्यूचर में जो भी मैं प्रोजेक्ट्स लेके आता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन पर दबाना मत भूलिए ताकि आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिले जैसे ही मेरा एक वीडियो अपलोड हो। और साथ ही साथ पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स के हम बहुत नज़दीक हैं, तो जैसे ही पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स हिट होते हैं, मैंने आपको प्रॉमिस किया है कि मैं आपके लिए लेके आऊँगा एक ट्रॉन स्टेकिंग से रिलेटेड वीडियो और साथ ही साथ एन एफ टीज़ अपने खुद कैसे बनाने हैं वो वाला वीडियो भी आएगा। अब कितनी जल्दी ये वीडियोज़ आएंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, जितनी जल्दी पचास हज़ार हम हिट करेंगे उतनी जल्दी ये वीडियोज़ आएंगे। तो इसी नोट पे चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आप सबसे पहले देखते हैं binance smart chain के कुछ स्टैटिस्टिक्स, और यहाँ पे आप देखेंगे तो 11.2 बिलियन डॉलर की टोटल वैल्यू लॉक्ड हो चुकी है binance smart chain के प्रोजेक्ट्स के अंदर, जिसमें सबसे टॉप पे है नंबर वन पे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे venus, जो कि 4.54 बिलियन डॉलर्स की वॉल्यूम वैल्यू यहाँ पे लॉक्ड है। दूसरे नंबर पे है पैनकेक स्वैप, तीसरे नंबर पे है ऑटो फार्म, और इन दोनों प्रोजेक्ट्स को मैंने अलग वीडियोस में कवर किया है। अब venus आप देख सकते हैं यहाँ पे एक lending प्लेटफॉर्म है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि कंपाउंड है इथेरियम चेन पे। तो डिसेंट्रलाइज्ड वे में अगर आपको बोरोइंग करनी है, lending करनी है, तो venus platform Binance chain पे आप यूज़ कर सकते हैं। अब venus के ऊपर आप क्यों ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि venus बेसिकली उसी टीम का है जिन्होंने स्वाइप वॉलेट बनाया है, जो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे डेवलप्ड बाय स्वाइप वॉलेट। तो S X P swipe wallet उसी टीम का ये भी प्रोडक्ट है, इसीलिए आप इसके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं। पर उसके बाद भी मैं यही कहूँगा कि केयरफुल रहिए, अपनी रिसर्च खुद करिए और उतना ही इन्वेस्ट करिए जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करने का। हालांकि आपके फंड्स यहाँ पे इंश्योर्ड हैं, बट उसके बाद भी क्योंकि ये प्रोटोकॉल्स बहुत नई हैं, ये सिस्टम्स बिल्कुल फ्रेश हैं, तो उनकी उतनी बैटल टेस्टिंग नहीं हुई है। हो सकता है किसी न किसी कॉन्ट्रैक्ट में बग हो और आपके फंड्स हैक हो जाएं, तो उतना केयरफुल रहिए, अपनी इन्वेस्टमेंट सिर्फ उतनी ही करिए जो आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करने का। अगर आप बिल्कुल नए यूज़र हैं और binance smart chain पे स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि ये मेरा कल वाला वीडियो ज़रूर देखिए पैनकेक स्वैप I F Os के बारे में। इसमें मैंने आपको बेसिक्स बताए हैं कि binance smart chain वॉलेट कैसे सेटअप करना है और binance smart chain के प्रोजेक्ट के साथ कैसे इंटरेक्ट करना है। तो ये वाला वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको अपने सेटअप कैसे करना है।
उसके बाद venus पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे एक बार गो थ्रू कर लेते हैं वेबसाइट पे। कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड है, बी ई पी ट्वेंटी ये सपोर्ट करता है, स्केलेबल है, binance smart chain पे बना हुआ है, तो ट्रांजैक्शन फ़ी बहुत ज़्यादा कम है और ट्रांजैक्शंस काफ़ी फास्ट हैं। अब यहाँ पे काफ़ी सारे एसेट सपोर्टेड है, आप देख सकते हैं, और उनके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे ए पी वाई यानी कि आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा पर ईयर अगर आप ये कॉइन्स डिपॉजिट करते हैं venus Platform पे। अब ये जो ए पी वाइज हैं ये वेरी करती रहती हैं डिपेंडिंग ऑन मार्केट डिमांड और सप्लाई, बट फिलहाल जो रेट्स चल रहे हैं वो आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। अब venus प्रोटोकॉल का जो खुद का कॉइन है, जो गवर्नेंस कॉइन है, वो है XVS, और XVS की सप्लाई आप यहाँ पे देख सकते हैं 30 मिलियन कॉइन्स की है। 13,800 लोग, 13,800 एड्रेसेस इसको अभी फ़िलहाल होल्ड कर रहे हैं। और यहीं से आपको पता लग जाती है इसकी मार्केट कैप जो कि है 1.4 बिलियन डॉलर्स। अब जब आप इस प्लेटफॉर्म के ऊपर लैंड करते हैं, ये जो ए पी वाइज आपको दिख रही हैं, यहाँ पे दो चीज़ें हैं। एक तो आपको इस एसेट के ऊपर रिटर्न्स मिलते हैं। अगर बी यू एस डी मान लीजिए आप यहाँ पे स्टेक कर रहे हैं तो आपको बी यू एस डी मिलेंगे, प्लस आपको एक्स वी एस कॉइन भी Mint होके मिलेगा। यहाँ पे आपको जो दिख रही हैं फिगर्स 8.8% जैसे बी यू एस डी के ऊपर है, वो इंक्लूडिंग एक्स वी एस है। अगर मैं इसको यहाँ पे स्लाइडर को इधर कर देता हूँ ट्रिगर, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 6.6%। तो 6.66% तो है इसकी बेस जो आपको बी यू एस डी में मिलेगी, और उसके ऊपर जो 2.2% है वो आपको एक्स वी एस में मिलेगा। तो ऐसे ही हर एक कॉइन का यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो है बेस रेट जो आपको मिल रहा है, दूसरा है विद एक्स वी एस, यानी कि एक्स वी एस अगर आपको साथ मिलता है तो आपका कितना यहाँ पे टोटल रिटर्न हो जाएगा। तो ये तो हो गई यहाँ पे lending. उसके बाद आप यहाँ पे बोरो कर सकते हैं, यानी कि कोलैटरल जितना आपने सप्लाई किया है, जितना कॉइन सप्लाई किया है उसके अगेंस्ट आप लोन उठा सकते हैं। यहाँ पे लोन टोटल कितना अवेलेबल है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, कितनी अभी फ़िलहाल लिक्विडिटी है। और फाइनली यहाँ पे आपको दिखाता है कुछ स्टैट्स हर एक कॉइन का जो भी अवेलेबल है कि कितने सप्लायर्स हैं, कितने बोरो हो चुके हैं, कितने यहाँ पे अमाउंट रिमेनिंग है। तो अब चलते हैं यहाँ पे ऐप में कि आपको एक्चुअली में इससे कैसे फ़ायदा लेना है। तो उसके लिए आप जाएंगे यहाँ पे लॉन्च venus में। तो लॉन्च venus में आके आपके सामने एक ऐसा डैशबोर्ड खुलेगा, आपको कनेक्ट करना है अपने metamask वॉलेट से या फिर ट्रस्ट वॉलेट से। अब डैशबोर्ड वाले पेज पे ही यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, सप्लाई मार्केट है, बोरो मार्केट है और Mint और रीपे VAI है। VAI जो है वो एक स्टेबल कॉइन है जो आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। तो किसी भी कॉइन में जो यहाँ पे लिस्ट में अवेलेबल है, अगर आपको सप्लाई करना है, मान लीजिए आपके पास एस एक्स पी है या फिर यू एस डी सी है, तो यहाँ पे आप ए पी वाई देख सकते हैं कि फ़िलहाल अभी ईयरली इंटरेस्ट यहाँ पे कितना अवेलेबल है। अब यहाँ पे भी आपको दो चीज़ें हैं, A P Y with X V S और विदाउट। तो ये अभी एक्स वी एस के साथ आपको यहाँ पे परसेंटेजेस दिख रही हैं यहाँ पे। तो मान लीजिए मेरे पास यू एस डी टी है, यू एस डी टी अगर मुझे सप्लाई करना है तो मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा क्लिक इसके ऊपर। सप्लाई में आप जाएंगे, सबसे पहले आपको इनेबल करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे लिखा है to supply U S D T to the Venus protocol you need to approve it first. तो हर एक चीज़ पहले आपको अप्रूव करनी पड़ेगी, उसके बाद आप सप्लाई कर सकते हैं। और इधर ही आपको ब्रेकअप दिख जाता है कि सप्लाई करने पर जो बेस रेट है 6.97% ये तो आपको यू एस डी टी में ही मिलेगा, और डिस्ट्रीब्यूशन ए पी वाई जो है परसेंट ये आपको मिलेगी XVS coin में। आप कभी भी सप्लाई कर सकते हैं, कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं, उस पर कोई लॉकिंग नहीं है। चाहे तो आप इंस्टेंटली सप्लाई करें, उसके बाद विड्रॉ करना चाहें तो वो कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप देखेंगे मैंने BNB किया हुआ है यहाँ पे सप्लाई और XVS किया हुआ है। इस पर मुझे 14.6 परसेंट मिल रहा है, यहाँ पे 8.99 मिल रहा है। तो यहाँ पे इसको अगर मैं क्लिक करूँ तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अप्रूव किया हुआ है। अगर मेरे पास यहाँ पे कुछ BNB पड़े हैं 3.81 जैसे मेरे वॉलेट में है, अगर मैं इसको यहाँ पे सप्लाई करना चाहूँ तो बस सप्लाई पे क्लिक करूँगा और ये भी मेरे इस lending में यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। विड्रॉ करने के लिए मुझे बस यहाँ पे जाना है विड्रॉ में, यहाँ पे करूँगा मैं मैक्सिमम सेलेक्ट। तो जितना मैंने सप्लाई किया हुआ है वो सारा का सारा मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे विड्रॉ कर सकता हूँ। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है अगर आपके पास कुछ एसेट्स पड़े हैं जो आप लॉन्ग टर्म स्टोर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आके आप स्टेकिंग पे लगा सकते हैं ताकि आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे इंटरेस्ट जनरेट होता रहे। अब जैसे मैंने आपको बताया कि जो भी आप यहाँ पे लगाते हैं इंटरेस्ट जनरेशन पे, उसके अगेंस्ट आप लोन उठा सकते हैं और उसके लिए आपको जाना है यहाँ पे बोरो मार्केट में। और यहाँ पे बोरो मार्केट में जो आपको APY दिख रही है वो बेसिकली यहाँ पे इंटरेस्ट रेट है। मान लीजिए मुझे यहाँ पे USDT बोरो करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे मैंने क्योंकि सप्लाई किया हुआ है BNB तो मेरी कुछ यहाँ पे बोरो लिमिट है, तो मैक्सिमम सेफ जो बोरो लिमिट है मुझे दिखा रहा है कि 228 डॉलर्स हैं जो मैं अभी फ़िलहाल उठा सकता हूँ यहाँ से। तो अगर मैं यहाँ पे बोरो पे क्लिक करूँगा तो ये 228 USDT मेरे आ जाएंगे वॉलेट में। अब ये जो बैलेंस आया है इसको मैं कुछ भी ट्रेड करने के लिए, बाय करने के लिए, सेल करने के लिए यूज़ कर सकता हूँ। तो इफेक्टिवली यहाँ पे मैंने कैश उठा ली है अगेंस्ट जो भी मैंने सप्लाई किया हुआ है। तो ये एक अच्छा तरीका है। मान लीजिए आपको कैश की ज़रूरत है और आपके पास सिर्फ क्रिप्टो पड़ी है तो आप उसको एज अ कोलैटरल यहाँ पे सेट कर सकते हैं और उसके अगेंस्ट कैश बोरो कर सकते हैं और उस कैश को यूज़ करके आप कोई और कॉइन खरीदना चाहें तो वो कर सकते हैं। अब बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सेफ मैक्स आपको दिख रहा है। सेफ मैक्स मतलब कि आप जो भी आपने सप्लाई किया है उसकी जो भी करंट वैल्यू है उसकी 40% वैल्यू तक आप अगर लोन उठाते हैं तो वो यहाँ पे ये सेफ़ मान रहे हैं। ये सेफ़ का मतलब यहाँ पे ये है कि मान लीजिए जो भी आपने एसेट सप्लाई किया हुआ है, जैसे BNB सप्लाई किया हुआ है, अगर उसकी वैल्यू BNB की कॉइन की गिरने लग जाती है, डॉलर वैल्यू अगर गिरने लग जाती है, तो आपकी पोजीशन लिक्विडेट हो सकती है अगर वो उस थ्रेशोल्ड को हिट कर गया कि जो मैंने अमाउंट बोरो किया हुआ है उससे भी नीचे मेरी BNB की वैल्यू चली गई। तो सिंपलेस्ट टर्म्स में समझने के लिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे 228 डॉलर यहाँ पे उठाया है लोन, जो मैंने BNB सप्लाई किया हुआ है अगर वो BNB की वैल्यू गिर जाती है और वो 228 डॉलर से भी नीचे चली जाती है टोटल BNB की वैल्यू, तो मेरी जो पोजीशन है वो लिक्विडेट हो जाएगी। यानी कि जो BNB है मेरे वो सिस्टम अपने आप अपने पास रख लेगा और उनको मार्केट प्राइस पे सेल कर देगा अपना लॉस रिकवर करने के लिए। तो सबसे बड़ा रिस्क जो है यहाँ पे बोरो करने का वो यही है liquidation का। अगर आप ओवर लेवरेज हो जाते हैं यानी कि 60% तक लोन उठा लेते हैं तो आपके liquidation के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं अगर मार्केट फ्लैश क्रैश करती है तो। तो मेरे हिसाब से जो सेफेस्ट है वो है 10 टू 20%, यानी कि जितनी वैल्यू आपने सप्लाई की है अगर उसकी 20% तक आप लोन उठाते हैं तो आप रिलेटिवली सेफ़ हैं। फ्लैश क्रैश के टाइम पर भी आप हो सकता है वहाँ से बच के निकल जाएं, बट ये रिस्क हमेशा रहेगा अगर आप किसी भी एसेट के अगेंस्ट यहाँ पे लोन उठाते हैं और उसका प्राइस जो है वो क्रैश कर जाता है। तो कभी भी ओवर लेवरेज पोजीशंस पे लोन मत उठाइए, हमेशा रिलेटिवली सेफ प्ले करिए। टेन टू ट्वेंटी परसेंट अगर आप रखेंगे तो 99% टाइम्स आप सेफ रहेंगे। अब बोरो मार्केट से आप यहाँ पे लोन उठा सकते हैं, बट उसके अलावा एक और तरीका है यहाँ पे आपको कैश लेने का, वो है Mint और रीपे बाई में VAI। VAI जो है यहाँ पे इनका स्टेबल कॉइन है, एल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो मैंने 94 VAI यहाँ पे लोन पे उठाया हुआ है अगेंस्ट जो भी मेरी वैल्यू है 806 डॉलर तक का मैं लोन उठा सकता हूँ, बट यहाँ पे मैंने सिर्फ 94 डॉलर्स का ही यहाँ पे लोन उठाया है। अब यहाँ पे एक हाइपर compounding की ट्रिक है जो आप यूज़ कर सकते हैं। सप्लाई मार्केट में आप देखेंगे यहाँ पे तो मैंने BNB दिया हुआ है, XVS दिया हुआ है, टोटल जो भी बैलेंस है उसके अगेंस्ट मैं कुछ लोन उठा सकता हूँ। तो BNB पे यहाँ पे जैसे मुझे 8.98% मिल रहा है रिटर्न, तो ये मेरा BNB already system में है। इसके अगेंस्ट मैं यहाँ पे अगर इसको Mint करता हूँ VAI को, जो कि एक स्टेबल कॉइन है, जैसे मैंने यहाँ पे 94 VAI जो है वो ऑलरेडी उठाया हुआ है लोन, इसको मैंने Mint किया हुआ है। अब इसी VAI को मैं दोबारा से सिस्टम के अंदर स्टेक कर सकता हूँ, तो VAI के ऊपर भी मुझे इंटरेस्ट पेमेंट मिलने लग जाएगी। तो यहाँ पे एक अच्छी चीज़ ये है कि जो आपने BNB supply किया है उस पर तो आपको इंटरेस्ट मिल ही रहा है, बट उसके अगेंस्ट जो आपने लोन उठाया है उसको अगर आप दोबारा से सिस्टम में डाल देते हैं तो आपको उस लोन के ऊपर भी इंटरेस्ट मिलने लग जाता है और यहीं पे आ जाती है हाइपर compounding. तो जो भी कुछ आपने यहाँ पे Mint किया है, जैसे VAI Mint किया है, उसको यहाँ पे दोबारा से स्टेक करने के लिए आपको जाना है यहाँ पे वॉल्ट में, और वॉल्ट में आपको ऑप्शन दिखाएगा VAI stake करने की। तो जो 94 डॉलर्स मैंने वहाँ पे डाला था वो मैंने यहाँ पे आके इस अमाउंट के साथ स्टेक कर दिया है और इसके ऊपर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पे रिवॉर्ड्स मिलने लग गए हैं। तो मेरे ओरिजिनल कॉइन के ऊपर रिवॉर्ड्स मुझे मिल रहे हैं, बट जो मैंने यहाँ पे लोन पे उठाया है उसके अगेंस्ट भी यहाँ पे रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 19% APY है। तो रिलेटिवली एक सेफ लोन अगर आप उठाते हैं 10 टू 20%, उससे आपके लिक्विडेट होने के चांसेस भी कम हैं और जो भी आपने पैसा उठाया है उसको आके दोबारा से यहाँ पे डाल देंगे तो यहाँ पे भी आपको रिवॉर्ड्स मिलने लग जाएंगे। तो ये एक ट्रिक है जिससे आप अपने रिटर्न्स जो हैं वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब लास्ट में एक और टिप है जो आप यहाँ पे इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। फ़िलहाल यहाँ पे VAI का अगर आप प्राइस देखेंगे तो ये चल रहा है 89 सेंट्स। हालांकि ये एक स्टेबल कॉइन है, बट क्योंकि सिस्टम यहाँ पे ओवर यूज़ हो रहा है जिसके कारण ये जो स्टेबल कॉइन है ये अपना पेग मेंटेन नहीं कर पा रहा है। तो बेसिकली इस टाइम पे अगर आप VAI खरीदते हैं मार्केट से जाके, जो कि आप पैनकेक स्वैप से खरीद सकते हैं, तो यहाँ पे आपको एक डॉलर के बदले 1.11 डॉलर वर्थ ऑफ VAI मिल रहा है। अब उम्मीद ये है कि जो ये अब उम्मीद ये है कि आगे आने वाले हफ्ते दो हफ्ते के अंदर ये वापस से अमाउंट एक डॉलर की इक्विवेलेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका सीधा सीधा टेन परसेंट गेन हो जाता है अगर आप इस टाइम पे ख़रीदते हैं VAI को, और जैसे ही ये एक डॉलर पहुँचेगा या एक से ऊपर अगर जाता है थोड़ा सा, तो वहाँ पे जब आप इसको सेल कर देंगे तो टेन परसेंट ऑटोमेटिकली आप वहाँ पे गेन ले सकते हैं। बट ये रिस्की प्ले हो सकता है, हो सकता है काफ़ी टाइम तक ये इतना ही रहे प्राइस या इससे भी नीचे चला जाए, बट डेफिनेटली लॉन्ग रन में जो है ये एक डॉलर के पेग पे जाएगा। और अगर आपने इस टाइम पे फंड उठा लिए हैं, VAI खरीद लिया है मार्केट से, तो आप हो सकता है एक दो हफ्ते के अंदर प्रॉफिट में आ जाएं। और इनफैक्ट अगर आप VAI market से खरीद के यहाँ पे स्टेकिंग पे लगा देते हैं तो आपको ऑलरेडी वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट रिटर्न्स तो मिलने लग ही जाएंगे, और ऊपर से अगर प्राइस बढ़ गया तो आप उसमें भी गेन्स ले लेंगे। तो ये एक ट्रिक है जो आप फिलहाल अभी यूज़ कर सकते हैं, बट डेफिनेटली जैसे मैंने बोला कि आपको रिसर्च खुद करनी है और ये आपका डिसीजन होगा, क्योंकि यहाँ पे रिस्क भी उतना ही है फंड्स लूज़ करने का। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये पसंद आया होगा आपको। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.